हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंशु आपकी हिंदी टीचर। आज हम लोग क्लास थर्ड का चैप्टर फोर्टीन अशुद्ध को शुद्ध करना इस चैप्टर को पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि मैं इसको आपको पहले भी पढ़ा चुकी हूँ, तो हम लोग कुछ फर्स्ट टर्म में पढ़े थे अशुद्ध शब्द और शुद्ध शब्द। अशुद्ध शब्द को शुद्ध करना। अब हम लोग अशुद्ध वाक्य को भी, अशुद्ध वाक्य को शुद्ध वाक्य में बनाएंगे, उसको लिखेंगे। चलिए पढ़ ले, शुरू करते हैं, चैप्टर पढ़ते हैं। भाषा में शुद्ध उच्चारण तथा सही लिखने का बहुत महत्व है। मात्रा बदलने से शब्दों के अर्थ बदल जाते हैं। कई बार अशुद्ध शब्दों के प्रयोग से वाक्य अर्थहीन हो जाते हैं, यानी वाक्य का कोई मतलब मतलब नहीं रहता। यहाँ कुछ सामान्य प्रयोग में आने वाले अशुद्ध शब्दों व वाक्यों के शुद्ध रूप तथा उनके प्रयोग दिए गए हैं। जैसा कि ये मैं आपको पहले भी पढ़ा चुकी हूँ, ये हम लोग फर्स्ट टर्म में पढ़े पढ़े थे। चलिए इसको हम लोग फिर से पढ़ लेते हैं, उसके बाद सेकेंड टर्म में हमें क्या पढ़ना है ये भी बताऊंगी। तो जैसे हम लोग पढ़े थे फर्स्ट टर्म में अशुद्ध शब्द दवाइयाँ, ई पर जैसे मात्रा है तो यहाँ शुद्ध रूप इसका हो जाएगा दवाइयाँ। विद्यालय विद्यालय, मोहल्ला मोहल्ला, चिड़िया चिड़िया, सेनापति तो सेनापति, दीपक दीपक बड़ी ई की मात्रा, डालियों डालियों, व्यवहार ये अशुद्ध है, व्यवहार ऐसे पढ़ेंगे। रोशनी रोशनी, सूर्य सूर्य, य पर मात्रा रेफ होगा। पति पति, पूज्य पूज्य, प्राणी प्राणी। ऐसे ही कुछ और अशुद्ध और शुद्ध शब्द देख लेते हैं। गुरु गुरु, परीक्षा परीक्षा, क्योंकि क्योंकि। ये आपको मात्रा देखना है, बोलने में आप लोगों को एक जैसा लगेगा लेकिन इसका मात्रा अलग है। जैसे विश्वास अशुद्ध शब्द है, विश्वास ऐसे लिखा हुआ, लेकिन इसको हम लोग पढ़ेंगे विश्वास ऐसे। दोष दोष, बीमारी बीमारी, हूँ हूँ, सैनिक सैनिक, बूंद बूंद, आंसू आंसू, पूजा पूजा, भूमि भूमि, चल चलाक चालाक ऐसे पढ़ते हैं। और फिर कुछ और अशुद्ध शब्द है यहाँ पर, आकाश तो उसका आकाश, सड़क तो इसको सड़क, पढ़ाई तो इसका शुद्ध पढ़ाई, इस स्त्री ऐसे स्त्री दोनों पर ऐसे मात्रा है तो स्त्री ऐसे बोल देंगे। साधु साधु, पुरुष पुरुष, रुपया रुपया, हंसना हंसना, कौन कौन, पड़ोसी पड़ोसी नहीं होता, पड़ोसी, वापिस तो इसका वापस, नखून तो नाखून, धोखा तो धोखा नहीं होता, ये धोखा इसमें। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये आपको फ़र्स्ट टर्म में पढ़ना था और ये आपका अशुद्ध वाक्य और शुद्ध वाक्य, ये आप लोगों का ये सेकेंड टर्म में इसको आपको पढ़ना है। ये आपके सेकेंड टर्म का हो गया। जैसे इसमें अशुद्ध वाक्य है, इसको शुद्ध वाक्य बनाना है। जैसे मैंने काम करा तो मैंने काम किया, मैं स्कूल को गया, मैं स्कूल गया, तुम इधर आइए, आप इधर आइए, आज एक छुट्टी है, आज छुट्टी है, क्योंकि ऐसे आपको देखने सुनने में भी अजीब लग रहा है, आज एक छुट्टी है तो ऐसा तो कोई वाक्य नहीं होता, आज छुट्टी है। मेज़ पर फल रखी है, मेज़ पर फल रखा है। हम काम करता है, हम काम करते हैं। सब बच्चे को पढ़ने दो, सब बच्चों को पढ़ने दो। शेर मांस खाती है, शेर पुल्लिंग है जैसा कि शेर मांस खाता है। मुझको एक आम दो, मुझे एक आम दो। तू आप आपके घर जाएं, आप अपने घर जाएं। घर पर सब कुशल है, घर में सब कुशल है। सड़क में मत खेलो, सड़क पर मत खेलो। मेरा जूता खो गई, मेरा जूता खो गया। तुम खाना खा लिया, तुमने खाना खा लिया। मेरे बेटे बीमार है, मेरा बेटा बीमार है। तुमकी आदत अच्छी है, तुम्हारी आदत अच्छी है। उसने मुझको पूछा, उसने मुझसे पूछा। केले पर पेड़ लगे हैं, पेड़ पर केले लगे हैं। संजय बहुत सारा हंसा, संजय बहुत हंसा। मुझको आज बाज़ार जाना है, मुझे आज बाज़ार जाना है। उसका गेंद मेरे पास है, उसकी गेंद मेरे पास है। वह मेरी काम नहीं करता, वह मेरा काम नहीं करता। पिताजी बाज़ार गया है, पिताजी बाज़ार गए हैं। तो ये आपने अशुद्ध वाक्य और शुद्ध वाक्य पढ़ा। चलिए अब आप हम लोग इसके अभ्यास को देखते हैं। ये अभ्यास मैं पहले भी करा चुकी हूँ आप लोगों को, अभी फिर से बता देती हूँ। फर्स्ट टर्म में भी मैंने अभ्यास आप लोगों को कराया था और सेकेंड टर्म में भी करा दे रही हूँ। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, शुद्ध वाक्य पर सही का चिन्ह लगाओ और इसे नीचे दिए गए स्थान पर लिखो, उदाहरण देखो।
जैसे एक उदाहरण समझाए, बीमारी बीमारी बीमारी, ये सही है, ठीक है। तिथि तिथि तिथि, ये वाला तिथि सही है। जैसा कि आप अशुद्ध शब्द शुद्ध शब्द में देखेंगे, शुद्ध शब्द पर जैसा कि दिया हुआ है। चिड़िया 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 चिड़िया, परीक्षा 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 जिसमें बड़ी ई की मात्रा है। सूर्य सूर्य सूर्य, तो ये सूर्य सही है, तो इस पर हम लोग सही का निशान लगाएंगे। अब यहाँ हम लोगों को नीचे लिख देना है कौन कौन सा हम लोग शुद्ध किए हैं। तो बीमार लिखे हैं, इसमें चिन्ह लगाए हैं, बीमारी, तिथि, चिड़िया, परीक्षा और सूर्य। अब हम लोग दूसरा प्रश्न देखते हैं। वाक्य पढ़ो और शुद्ध करके लिखो। उदाहरण देखो, मैंने घर जाता हूँ, तो इसका शुद्ध क्या हुआ होगा? मैं घर जाता हूँ। मछली पानी में, पानी से तैर रही है, मछली पानी में तैर रही है। दीपक जलती है, दीपक जलता है। मैंने पानी पी ली, मैंने पानी पिया। अंजू को काटकर सेब खिलाओ, अंजू को सेब काटकर खिलाओ। बिल्ली पेड़ में बैठी है, बिल्ली पेड़ पर बैठी है। मेरे माँ बीमार है, मेरी माँ बीमार है। मेरा गेंद खो गया, मेरी गेंद खो गई। अजय ने खाने को खाया, अजय ने खाना खाया। तो जैसा कि हम लोग ये अभ्यास किए, आप इसको कॉपी में कीजिएगा, अगर बुक में पहले नहीं किए हों तो फिर से दोबारा से कर लीजिएगा। और अशुद्ध शब्द शुद्ध शब्द भी आप पढ़िएगा, इसको लिखने का प्रयास कोशिश कीजिएगा। और अशुद्ध वाक्य शुद्ध वाक्य इसको भी कॉपी में आप लोग इसको करेंगे और इसको ध्यान से पढ़ेंगे भी।